दोस्तों ये बात हम सब जानते हैं कि या तो YouTube से या फिर Chrome से सभी YouTubers वीडियोज को अप्लोड करते हैं लेकिन कभी कभी अगर आपको photos अप्लोड करनी हो या फिर कोई text message अपनी audience को देना हो तो हमें Community Tab की आवेशक्टा पड़ती है और अब तक YouTube की policy में community tab का जो threshold था वो था कि 1000 subscribers जिनके पूरे हो जाएंगे उनको community tab दे दिया जाएगा लेकिन अब good news ये है कि इस policy में बहुती बढ़ियां change किया गया है YouTube ने अभी एक घंटे पहले ही tweet किया है और उसमें बताया है कि 12 October 2021 से YouTube की नई policy लागू होगी जिसमें community tab का threshold अब 1000 subscribers नहीं 500 subscribers रहेगा यानि जिनके 500 subscribers complete हो जाएंगे वो community tab के लिए YouTube के help and feedback center में अपील कर सकते हैं और उन्हें community tab एक हफते के अंदर मिल जाएगा इससे सभी new YouTubers को अपना channel grow करने में भी काफी help मिलेगी आप अपने वीडियो को भी community tab में share कर सकते हैं और audience को भी कोई भी अगर सूचना हो तो वो दे सकते हैं अगर आपको भी अपडेट काफी पसंद आया तो comment section में जरूर बताएं लाश्ट में मैं यही कहूंगा और शायद आप भी comment में यही लिखेंगे वा यूट्यूब वा आज तो आपने कमाल कर दिया